नमस्कार, उत्राखन साइंस एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्राध्योग्य की आधारित, विज्ञान शिक्षा, सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्दती में सम्मेक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए, शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित, ई-कंटेंट, सुदूर, छात्रों एवं अध्यापकों हेतु आधन के रूप में आपके चिंतनकोशल एवं रिचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा, धन्यवाद। आई अब हम बात करते हैं, असल जीवन में आयतन का क्या अर्थ है इस बात को समझने की, तो यहाँ पे मैंने आपको एक यह लड़की दिखाई है, खड़ी हुई, और इसकी जो लंबाई है, उचाई है, वो 1.8 मीटर है, या फिर 180 सेंटी मीटर है, आप इसको समझ सकते हैं कि 200 मीटर में कुल 20 सेंटी मीटर ही कम है, ठीक है, अब मैं आपको यह समझाना चारी हूँ कि अगर आप आयतन की बात कर रही हैं, तो आयतन का असल मान क्या होगा, अब जैसे यह डबबा है, और मैंने यह कहा कि इस डबबे की उचाई, लंबाई, चोड़ाई, सब 1 मीटर ह तो आप देख सकते हैं, कि अगर इसी तल से मैंने एक रेखा खीची, तो इसकी उचाई 1 मीटर होगी, और अगर मैं इस लड़की की उचाई की संदर में बात करूं, तो वो इस लड़की के कमर के कुछ उपरी हिस्से तक की उचाई होगी, ठीक है, अब मैं आप से एक प्र आप कितने लीटर दूद भर सकते हैं, तो आप देखिए मैंने प्रश्न को किस तरीके से परिवर्चित कर दिया, कि अभी तक तो मैं जो है लंबाई, उचाई, चुडाई की बात कर रही हूं मीटर में, और मैंने अब आप से प्रश्न पूछ लिया, कि आप इसमें कितना लीटर दूद भर सकते हैं, इसका मतलग कि जो हमारे पास किसी भी एक डब्बे की आयतन मीटर क्यूब में, या फिर मैं कहूं घन मीटर में होती है, घन मातरक में होती है, उसका सीधा सीधा जो एक संबंद है, वो इस तरीके की यहाँ पर जो आपको एक आई दी गई है, मि नोनों एक ही चीज की दो अलग-अलग एकाईयां है, अब आईए इस बात का मतलब समझें कि अगर एक लीटर का कोई दूद का पैकेट है, और एक मीटर क्यूब का मेरे पास कोई बड़ा डब्बा है, तो इन नोनों के आयतन में क्या संबंद होगा, तो आप सोचिए, एक एक बास सिर्फ इस बात की कलब ना करिए, कि हमारे पास एक इतना बला डब्बा है, जो कि एक मीटर उचा, एक मीटर लंबा और एक मीटर चौड़ा है, तो उसमें आप कितने दूद के पैकेट इस तरीके से फाल फाल के डालते जाएंगे, तो अगर आपका उत्तर एक है, तो आप जानते हैं कि गलत है, एक से तो बहुत जादा हम पैकेटिस में डाल सकते हैं, अगर आपका उत्तर दस है, तो भी आप कम सोच रहे हैं, आप और डाल सकते हैं, क्या उत्तर सो है? नहीं, उत्तर है हजार. इसका आशिया यह हुआ, कि एक मीटर क्यूब सो है, वो हज लीटर का दूद यहां पे स्टोर कर सकता है ठीक है तो इस तरीके से हम समझते हैं कि किसी एक डब्बे की और उसके अंदर दिया हुआ तरल पदार्थ की जो मात्रा है उसका सम्मन्द किस प्रकार से होता है मैं आपको एक इसका बहुत ही विशेश उधारण मताती हूं जो कि ह हमारे रोजमना की जीवन में होता है और हम इसको बहुत जादा समझ भी नहीं पाते जैसे कि कभी-कभी अगर हम तेल वगेरा मार्केट से खरीदें जैसे मैंने यहां पे आपको अपने घर की एक तेल की शीशी दिखाई है और आप देख सकते हैं कि इस तेल की शीशी में क दो लीटर तो लीटर में तो यह दो लीटर है और वजन में 1820 ग्राम है तो याद रखिए कि जब आप मार्केट से कोई तरल पदार्थ इस प्रकार का खरीते हैं और दो लीटर कहते हैं तो वो दो किलो ग्राम के बराबर नहीं है दो लीटर इसका मतलब कि इसकी जो है मात् इस तेल की मात्रा दो लीटर नाप करके इस डब्बे में भरी गई है इसका ये अर्थ बिलकुल भी नहीं है कि इसको तराजू पे रख करके दो किलो तौला गया है तो इस तरीके की जो चीजे हैं वो आपको समझनी चाहिए कि क्यूं हमारे पास जो आयतन का मान है उसका करना बहुत ज़ादा ज़रूरी है अब आईए एक बार देखेंगे हमारे आज़ पास जो चीजें हैं उनकी असल आयतन के मान किस प्रकार से है जैसे कि मान लीजे अगर मैं लंबाई मात्र किसी एक चीज की कहूं कि 10 mm है एक सेंटीमीटर की लंबाई है तो अगर एक सेंटीमीटर लंबाई चोड़ाए और उचाई कर दूं तो आयतन हो गई तो एक सेंटीमीटर क्यूब का क्या मतलब हुआ एक सेंटी मीटर इंटू एक सेंटी मीटर इंटू एक सेंटी मीटर और फिर जब हम इसको गुणा करेंगे मिली मीटर में परिवर्तित करके तो दस मिली मीटर इंटू दस मिली मीटर जो की हो जाएगा 1000 mm3 और 1000 mm3 किसके बराबर होता है एक मिली लीटर के और अगर मैं आप से पूछूँ कि क्या आपने एक मिली लीटर के आयतन की कोई चीज देखी है कोई युकती ऐसी देखी है जिसकी मात्रा एक मिली लीटर हो तो हाँ आपने देखा होगा कि बच्चों को दबाई पलाने वाला जो ड्रॉपर होता है या फिर कई बार कान में आँख में दबाई डालने वाला जो ड्रॉपर होता है उसकी जो मात्रा है उसकी जो आयतन है वो कितनी होती है एक मिली लीटर इसी पकार से अगर में एकดमीटर की बात करूं तो आधमात्रद के बराबर होगा और एक डेसीमीटर की आहतन मातरत के बात करूं तो लगसी सबसे में उधाई, लेटर के बिक और यहाई। दूर्ट का पेक्ष placebo है तो इसकी जो आहतन है यह उधाई लेटर है फिर अगर एक मीटर की बात करें तो वो 10 cm के बराबर होता है और अगर हम लीटर में निकालें तो वो 1,000 लीटर हो गया तो 1,000 लीटर की कौन चीज हम अपने आस-पास देख सकते हैं 1000 लीटर की बहुत सारी चीज़े देख सकते हैं और यहाँ पर आपको दिखाया गया है कि 1 मीटर क्यूब का समान जो है वो कितना बड़ा होगा एक जगा पर तो यह जो यहाँ पर युवक खड़ा है इसकी उचाई भी लगबग 2 मीटर है और आप देख सकते हैं कि 1 मीटर की उचाई 1 मीटर की लंबाई और 1 मीटर की चोड़ाई कि यह डब्बे जो है इनकी को लायतन कितनी हो जाएगी 1 मीटर क्यूब और अगर आप इसमें कोई तरल पतात भरेंगे तो वो 1000 लीटर के बराबर होगा फिर 1 मीटर जो है वो 100 सेंटीमीटर के भी बराबर होता है तो इसी मातरा को हम सेंटीमीटर की उब में अगर निकालेंगे सेंटीमीटर के घन मातरक में निकालेंगे तो 10 की घात 6 के बराबर आ जाएगा और 1000 लीटर की क्या चीज़ हम अपने आसपास देखते हैं अपने घर में एक पानी की टंकी जिससे पूरे परिवार का काम चल जाता है एक द्यायने का वस्ता में है ना तो इस प्रकार से हमने देखा कि एक लीटर जो है वो 1000 एमल के बराबर है और एक किलो लीटर जो है वो 1000 लीटर के बराबर है तो इस प्रकार से आपको असल जीवन में कैसे इन मात्राओं का प्रयोग हो रहा है ये समझना बहुत ही आउशक है और मैं फिर से आपको बताती हूँ कि जो घन मात्रक है लंबाई का और जो मिलिलीटर लीटर वगेरा ये जितनी भी एकाईया है ये सारी आयतन की एकाईया है यहाँ पे वजन से कोई भी लेना देना नहीं है वजन की बात नहीं हो रही है सिर्फ आयतन की बात हो रही है